हेलो फ्रेंड्स, अगर आप हिंदी में काम करते हैं तो आज जो चीज़ मैं आपको बताने जा रहा हूँ वो आपके लिए बेहद उपयोगी सिद्ध होगी। कई बार आपने देखा है कि आप हिंदी में टाइप करते हैं और संयुक्ताक्षरों को टाइप करते हैं, यानी कि Conjuncts को टाइप करते हैं, तो उसका परिणाम गलत आता है। उदाहरण के तौर पर जब आप उद्घाटन लिखते हैं तो द और घ इस तरह से मिले हुए आते हैं जैसे कि उद्धार में होते हैं, जो कि गलत है। उद्घाटन में द के नीचे हलंत होना चाहिए, लेकिन टाइप जब आप करते हैं तो गलत तरह से आता है। तो आप इस तरह के अक्षरों को कैसे ठीक कर सकते हैं वो मैं आपको आज दिखाऊंगा, और वास्तव में वो इतना सरल है कि आप बहुत जल्दी इसे सीख जाएंगे और आगे से आपकी ये समस्या पूरी तरह से समाप्त हो जाएगी। आइए जानते हैं कि कैसे। तो मित्रों, मैं आपको दिखाता हूं कि हम कैसे शुद्ध Conjuncts या संयुक्ताक्षर टाइप कर सकते हैं और कैसे उनकी अलग-अलग फॉर्म्स को हम टाइप कर सकते हैं। मिसाल के तौर पर मान लीजिए मैं, मैंने यहाँ पर निर्मला यूआई फॉन्ट चुन लिया है और मैं अब टाइप करना शुरू करता हूँ और मुझे शब्द लिखना है उद्भव। मैं अंग्रेजी से हिंदी कर लेता हूँ तो ये इस तरह से टाइप होता है। इसी तरह से मैं लिखता हूँ ऐश्वर्य, तो ये इस तरह से टाइप हो रहा है। अब ये दोनों अक्षर जो हैं, दोनों शब्द जो हैं ये गलत हैं और इनमें जो संयुक्ताक्षरों का प्रयोग हुआ है ये मैं इस तरह से नहीं चाहता। मैं चाहता हूँ कि उद्भव में द के नीचे हलंत आना चाहिए और इसी तरह से जो ऐश्वर्य है इसमें आधा श अलग से आना चाहिए और वह पूरा अलग से आना चाहिए। तो ये कैसे होगा, इसको करना बहुत आसान है और मैं आपको तरीका बताता हूँ। देखिए, उद्भव को सही ढंग से टाइप करने के लिए आप टाइप करना शुरू कीजिए। सबसे पहले आप उ टाइप कीजिए, फिर द कीजिए और हलंत लगा दीजिए, उद कर दीजिए। अब आगे का जो जगह आ रही है वहां पर आपको बहुत ही ज़रूरी चीज़ नोट करनी है दोस्तों। आप क्या करेंगे कि ये आधा उद्भव का आधा हिस्सा लिखने के बाद आप जाएंगे इंसर्ट में और यहाँ जाकर आप जाएंगे सिंबल में। देखिए दाईं तरफ सिंबल, और यहाँ से मोर सिंबल्स पर क्लिक करेंगे तो ये एक बॉक्स खुल जाएगा। इस बॉक्स में मैंने यहाँ पर मंगल फॉन्ट चुना हुआ है, इसलिए इसमें मंगल के सारे कैरेक्टर्स दिखाए जा रहे हैं। जो जो भी मंगल में कैरेक्टर्स होते हैं हिंदी के वो दिखाए जा रहे हैं। अब मैं थोड़ा सा इसमें नीचे चलता हूँ और आप देखेंगे कि यहाँ पर तीन चार खाली बॉक्स पड़े हुए हैं, एक दो तीन। तो क्या इन बॉक्सेस में कोई कैरेक्टर नहीं है? नहीं, ऐसा नहीं है। इनमें कुछ अदृश्य किस्म के कैरेक्टर होते हैं। मिसाल के तौर पर अगर आप यहाँ आएंगे तो आप देखेंगे कि ये जो इसके पीछे जो कैरेक्टर है उसका नाम है जीरो विड्थ स्पेस। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है जीरो विड्थ स्पेस, यानी इसके अंदर एक स्पेस कैरेक्टर छिपा हुआ है लेकिन उसकी चौड़ाई जीरो है, यानी कि वो दिखाई नहीं देगा। फिर यहाँ आइए, यहाँ पर लिखा है जीरो विड्थ नॉन जॉइनर, यानी ये भी शून्य चौड़ाई का एक कैरेक्टर है यहाँ पर, जो कि नॉन जॉइनर है, यानी दो अगर कैरेक्टर हैं तो उनके बीच में अगर इसको डाल दिया जाए तो ये उनको ज्वाइन नहीं होने देता, उनको जुड़ने नहीं देता। संयुक्ताक्षरों के बीच में यदि इसको लगा देंगे तो वो जुड़ेंगे नहीं जैसे यहाँ पर जुड़े हुए हैं। इसका नाम है जीरो विड्थ नॉन जॉइनर और इसको जेड डब्ल्यू एन जे भी कहा जाता है। इसके बाद ये जो तीसरा है, इसका नाम है जीरो विड्थ जॉइनर। इसका काम है कि दो अलग अलग कैरेक्टर्स को ये जोड़ता है, हिंदी के दो कैरेक्टर्स को। तो कैसे जोड़ता है वो आपको मैं अभी बताऊंगा। तो देखा आपने, ये तीन कैरेक्टर हैं यहाँ पर। इन तीनों की मदद से आप मनचाहे शब्द, मनचाहे संयुक्ताक्षर लिख सकते हैं, मनचाहे ढंग से, और शब्द आप मनचाहे तैयार कर सकते हैं। तो देखिए, आपने सबसे पहले देखा कि जब आप सामान्य तरीके से टाइप करते हैं तो उद्भव ऐसे टाइप होता है निर्मला फॉन्ट में। लेकिन अब हम इसको शुद्ध तरीके से टाइप करना चाहते हैं तो मैंने उद लिख दिया, हलंत लगा दिया, और उसके बाद ये जो तीन है इनमें से यहाँ पर जो बीच में जो कैरेक्टर है मैं इस पर लाता हूँ अपना कर्सर और ये इंसर्ट बटन दबाता हूँ, इंसर्ट। तो अब हमें दिखाई नहीं दे रहा है, लेकिन यहाँ पर एक अदृश्य कैरेक्टर यहाँ पर आ गया है हलंत के बाद। अब मैं भ फिर से टाइप करता हूँ, भ, तो देखिए ये अलग हो गया उद्भव। मैं ऐसे ही लिखना चाहता था ना। तो आपने देखा कि इस तरह से आप शुद्धता से कोई भी शब्द लिख सकते हैं। आपको क्या करना था, जीरो विड्थ नॉन जॉइनर को आपको इंसर्ट कर देना था उस जगह के बाद जहां पर आप एक अलग अक्षर लिखना चाहते हैं। तो ये हुआ उद्भव। अब मैं आपको कुछ और परिस्थितियां बताता हूं। जैसे ऐश्वर्य की बात हमने की थी, ऐश्वर्य ऐसा लिखा जाता है जब आप सीधे सीधे टाइप करते हैं निर्मला फॉन्ट में। लेकिन अब आप इसको कैसे लिख सकते हैं शुद्ध? आप पहले आई लिखिए, फिर श लिखिए, उसको हलंत लगा दीजिए तो ये आधा हलंत हो गया। और इसके बाद में आप यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो तीसरा वाला जो है इसका नाम है जीरो विड्थ जॉइनर। आप इसको दबाएंगे तो ये जो हलंत और श है ये दोनों मिल जाएंगे और आधा अक्षर बन जाएगा। तो मैंने क्या किया, ये इंसर्ट दबा दिया, तो आप देखिए ऐश्वर्य में आधा श हो गया। ठीक है, अब इसके बाद आपको क्या करना हुआ लिखना है और यह लिखना है ऐश्वर्य, और आपका ऐश्वर्य जो आप जिस तरह से लिखना चाहते थे वैसे हो गया। तो देखा आपने जीरो विड्थ नॉन जॉइनर और जीरो विड्थ जॉइनर का क्या काम है, ये इस तरह से इस्तेमाल होता है। अब कुछ और परिस्थितियां मैं आपको बताता हूं। मैंने मान लीजिए कि आप एक अक्षर लिखना चाहते हैं क्षति, या मान लीजिए आप लिखना चाहते हैं क्षति ही मान लीजिए क्षति आप लिखना चाहते हैं, लेकिन आप ये चाहते हैं कि जो क्ष है ये क्षय नहीं रहे बल्कि इसको आधा क और षटकोण वाला श बन जाए ये। लेकिन जब आप लिखना शुरू करते हैं आधा क हलंत और षटकोण वाला श, तो ये अपने आप क्षय में बदल जाता है। तो आप इसको अलग अलग कैसे लिखें अगर आप लिखना चाहते हैं। अब मित्रों, क्षति को या क्षति हो या क्षय का दूसरा तरीका हो जो आप लिखना चाह सकते हैं, वो कई प्रकार का हो सकता है। जैसे क्षय ऐसे भी लिखा जा सकता है और आधा क और क्षय भी लिखा जा सकता है और क के नीचे हलंत और क्षय भी लिखा जा सकता है। तो ये तीनों तरह से आप टाइप कर सकते हैं। क्या आप मानेंगे ये बात? देखिए मैं दिखाता हूँ कि कैसे कर सकते हैं। मैं लिखना शुरू करता हूँ। पहले मैंने क लिखा और उसके आगे हलंत लगा दिया और उसके बाद मैंने यहाँ पर गया और मैंने नॉन जॉइनर जो था वो कैरेक्टर यहाँ पर चुना सिंबल में और इंसर्ट कर दिया और इसके बाद मैंने श लिख दिया। इसके बाद मैंने यहाँ पर श लिख दिया। तो ये आप देखिए आधा ये हलंत, आधा के और श ये अलग अलग हो गए। अन्यथा अगर आप इसको टाइप करते तो ये जुड़कर ऐसा क्ष बन जाता। अब तीसरी परिस्थिति, मान लीजिए मैं ये चाहता हूं कि ये आधा क बन जाए, हलंत भी गायब हो जाए और श षटकोण का यहाँ पर आ जाए, तो वो कैसे होगा? मैं फिर से टाइप करना शुरू करता हूँ क हलंत, और अब मैं क्या करूंगा, यहाँ जाऊंगा और जॉइनर जो था जीरो विड्थ जॉइनर उसको इंसर्ट कर दूंगा यहाँ पर। तो देखिए आपका क के नीचे हलंत जो था वो बदल करके आधे क में बदल गया। और इसके बाद मैं फिर से यहाँ पर श लिख दूंगा, तो आप देखिए ये इस तरह का क्षय बन गया। जबकि अगर आप इसको सामान्य तरह से टाइप करेंगे तो क हलंत श लिखते ही ये क्षय में तब्दील हो जाता है। लेकिन आपने देखा कि आप तीनों फॉर्म्स बड़ी आसानी से किसी भी फॉन्ट में लिख सकते हैं। तो मित्रों आपकी ये शिकायत अब दूर हो जानी चाहिए कि मैं फलां शब्द को या फलां संयुक्ताक्षर को शुद्धता से नहीं लिख पाता या लिख पाती। हेलो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो और फ्यूचर में भी आप इस तरह के वीडियो देखना चाहते हो तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और इसका तरीका बहुत आसान है। इस वीडियो के नीचे सब्सक्राइब बटन दिया हुआ है, उसको क्लिक कर दीजिए और उसके पड़ोस में एक बेल आइकन है या घंटी का निशान है, उस पर भी उंगली से टैप कर दीजिए। Thank you very much.